है यह लो स्टुडेंट मैं डॉक्टर भरत कुमार और आप लोग पढ़ रहे हैं वी ए सेकंडियर का रिसोस जोगरफी वाला पेपर रिसोस जोगरफी में अब लोग हम लोगोंने संसाधन किसे कहते हैं संसाधन के प्रकार संसाधन को कितने भागों में बांटा जा सकता है इ और इसी में आज का टॉपिक है जिसका नाम है विश्वकी बनस्पती वैजिटेशन ओफ दा वर्ड विस्वकी बनस्पती बनस्पती का विपरा है कि द्हरातल के ऊपर मिलने वाले वे सभी पेड़ पौडे जो छोटे से लेकर बड़े तक होते हैं उन्हें बनस्पती कहा जाता है और बनस्पती भी एक संसादन कहलाती है बनस्पती जो संसादन होती है यह प्रतेक देश में या पूरे विश्व में एक जैसी नहीं है किसी देश में बनस्पती ज्यादा पाई जाती है तो किसी देश में बनस्पती कम पाई जाती है इसलिए W.E.O. World Environmental Organization के अनुसार पूरे विश्व में कम से कम 33 प्रतिसत बनस्पती का होना आवशक है लेकिन ये जो विश्व की बनस्पती है ये 28.5 प्रतिसत है यानि की ओसस से कम तो ऐसा नहीं है कि प्रतिक देश की 28.5 है किसी देश की कम है तो किसी देश की ज्यादा है जैसे भारत कर हम लोग बात करेंगे तो जो फोरेश रेपोर्ट आई ये भारत में 2019 में उसके अनुसार भारत में लगवग 23.79 प्रतिसत की लगवग बनस्पती पाई जाती है जबकि कई सारे ऐसे देश हैं जैसे ब्राजील है जहां पर बनस्पती का कुल प्रतिसत बहुत ज जादा क्यूं है इसको प्रभावित करने वाले कारड़ होते हैं इसको हम लोग देखेंगे कि बनस्पती को प्रभावित करने वाले कारड़ कौन-कौन से होते हैं हम लोग जानते हैं कि बनस्पती को प्रभावित करने वाले दो ही कारड़ होते हैं इसमें एक तो है भोतिक द्वारा बनाए जाते हैं उन्हें भोते कार्ड या फिजिकल फेक्टर कहा जाता है इस भोते कार्ड के अंतरगत यहां किसी देश की इस्तिती वहां की जलवायू वहां की मिट्टी वहां की बरसा वहां की जल की उपलब दता यह सभी कार्ड बनस्पती को प्रभावित करते ह जैसे अगर किसी देश की मिट्टी उपजाओ है वहाँ पर बरसा भी जादा होती है तो वहाँ पर जादा मात्रा बरस्पती मिलेगी और वहाँ पर कुल छेतरपल पर बरस्पती का प्रतिसत भी जादा होगा इसलिए बहुते कार्ड मुक्रुप से इसको बनस्पती को प्रभावित करते हैं इसके लाबा एक होते हैं मानवी कार्ड मानवी कार्ड मलब होता है कि मानव भी पेड़ पोदों को या बनस्पती को प्रभावित करता है अगर किसी देश में मानव जागरुक है तो है बनस्पती को ज़्यादा हिरास या नुकसान नहीं करेगा लेकिन अगर उस देश का मानव जागरुक नहीं है और अपने लालच में आकर के उद्दो धंदों को बढ़ावा देने के लिए या खेती को बड़ावा देने के लिए पेड़ों को काट देता है तो उस देश में बनस्पती का जो प्रतिसत है वो काफी कम हो जाएगा कहने का मलब यह है कि मानव की जो चेतना होती है जागता होती है यह भी क्या करती है बनस्पती को प्रभावित करती है तो बनस्पती को प्रभावित करने वाले दो ही कार्ड होते हैं एक तो होता है भोते कार्ड और एक होते है मानवी कार्ड अब हमनों देखेंगे प्राकरति बनस्पती के प्रकार टाइप्स ओफ नेचरल वैजिटेशन ओफ दा वर्ड यानि विष्व के संदर्म में बनस्पती कितने प्रकार की होती है तो मैं आपको पता दूँ कि पूरे विष्व में जो बनस्पती पाई जाती है उसे आठ मुख्य भागों में बाट दिया गया है पहला है उश्कटवंदिय सदाबहरवन साथमा है मरुष्टलिय बनस्पती और आठमा है परवतिय बनस्पती अब हम लोग एक-एक की चर्चा करेंगे तो पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे उश्कटवंदिय सदाबहरवन इन्हें एवरी ग्रीन फॉरेस्ट कहा जाता है यानि सदे भरे भरे जो बन रहते हैं उनको सदाबहर बन के कहा जाता है लेकिन यह जो बन होते हैं वो हर जगह नहीं होते हैं यह कहां होते हैं जहां पर बरसाई मात्रा कितनी होनी चाहिए 200 सेंटीमेटर से जादा तो ऐसे छेत्र जहां पर बर्सा की मात्रा 200 cm से जादा होती है वहां पर ये उश्कटबंदिय सदा बहार बन पाए जाते हैं अगर हम लोग गलोब पर देखें अगर मैं कहूँ ये गलोब है और गलोब के बीच में ये भूमद रेखा है तो भूमद रेखा के ऊपर 10 डिगरी 0 डिगरी से 10 डिगरी नौर्थ में और 10 डिगरी साउत में ये जो एरिया है भूमद रेखा से 10 डिगरी उत्तर और 10 के नाम से भी जानते हैं ज्यादा फेपड़ी होने से ज्यादा मिलती है और या ने च्छ विलने से अच्छे से काम करते हैं इसी लिए सदाभार बनों को विष्व का फैपड़ाभी कहा गया है इसी में अगला है मांसूनी वन या मांसूनी पतजड़वन इनकी पहचान यह होती है कि इसमें वेपृटीर्ट पोदे आते हैं जो रितु आगमन पर अपनी पतीयों को लेट्स को गिरा देते हैं और उन पर नई पत्या आती है ये बैसे अधकांसे देशों में प्रतीसत के आधार पर ये मानसूनी बन फैले हुए हैं ये उन इस्तानों पर होते हैं जहां बरसागी मात्रा 100 सेंटीमिटर से 200 सेंटीमिटर के मद्दे में होती है खास करके दच्छड एसिया मुक्रूप से दच्छड पूरवी एसिया में ऐसे ही मानसून बनस्पती अधकांस ते देखने को मिलती है इसी में अगला है उश्र कडवंदिय सवाना बनस्पती यानि ऐसा चेतर जहां पर मुक्रूप से पतिजड़ बनों का और घास का मिक्षर होता है उन चेतरों में सवाना बनस्पती देखने को मिलती है और यह जो सवाना बनस्पती जो पाई जाती है वहें 75 से 1500 सेंटी मिल्टर बरसा वाले चेतरों में देखने को मिलती है अधकांस्ते अफरीका के चेतरों में एशिया के चेतरों में यहें बनस्पती अधकांस्ते मातरा में पाई जाती है इसी में अगला है भूमत शागरिय ब परसा हुती है इस बनस्पती को भूमशागरे बनस्पती भी कहते हैं और यह बनस्पती अफ्रीका के उत्तर में और यूरोप के दश्र में पाई जाती है इस से अगली है मध्यच्छांसिय या सीतोष्र बनस्पती यह बनस्पती 75 से 150 सेंटीमीटर वाले वर्सावाले छेत्र में ऐसे घास के मैदानों को पेरीज दच्छल मेरिका में पंपाच यूरोप यूरोप में अगर हम बात करेंगे या अफ्रीका में इसको बैल्ड कहते हैं इनको यूरोप में इस्टेपीज कहा जाता है जबकि ऑस्टेलिया में इनको अलग तो मुख रूप से अगर हम बात करेंगे तो अलगला प्रकास से ये घास के मैदान पाए जाते हैं इसी में अगला है टुंड्रा बनस्पती टुंड्रा बनस्पती वह बनस्पती होती है जो धुर्मों के निकट पाई जाती है जहां पर ज़्यादा मात्रा में हिंपात होता ह वहाँ पे यह टूंड्रा बंसपती देखने को मिलती है लेकिन यह मिलती है कर दाभू समौ आती है जिसे टुंड्रा बनस्पती कहते हैं इसी में अगला है मरुष्टले बनस्पती डिजर्ट वेजिटेशन मरुष्टले बनस्पती वह बनस्पती होती है जहां 50 cm से कम बर्सा होती है वहां पर कटिली जाडियां अधिकास्त देखने को मिलती है और ऐसी बनस्पती क्योंकि जल बाश्पित होता है और वहां पहले से पानी कम होती है तो जो सफ़े ऊपर को परवती बनस्पति होती है यह बहुत सारे मरस्तल है जहां पर यह बनस्पति देखने को मिलती है और अन्त में हैं परवती बनस्पति परवती बनस्पति के कैसी बनस्पति होती है जिसमें अगर जीरो यानि की नीचे धरातल से पहाड के ऊपर चड़ा जाए तो हर एक 500 या 1000 मिल्टर के बाद उस बनस्पति का जो परवतन होता रहता है जैसे मान के चलें कि यह कोई पहाड है और पहाड पे यहां पे जो नीचे बन पाए जाते हों लेकि उपर जाने पर आप जानते होंगे कि तापबन कम होता जाता है और तापबन कम होता जाता है तो बनस्पति भी कैसी होती जाती है बदलती चली जाती है तो यहां पर हो सकता है कि मांसुनी बन हो यहां हो सकता है सीतोशड बन हो उपर जाने पर वहां देखने को मिलती है इस प्रकार से यह रहा आज का टोपिक जिसका नाम था विश्वकी बनस्पति और इस टोपिक के बाद में अगला जो हम टोपिक पढ़ने वाले हैं वो होगा मर्दा संसादन तो आज के लिए बस इतना ही थेंक यू